इसमें हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है। इकाई का अंक क्या होता है? जैसे कोई संख्या हो गई एक पाँच तीन आठ, इसमें जो आखिरी का अंक है यही हमारा इकाई का अंक होता है। यह इस क्वेश्चन में हमें ज्ञात करना है। इतनी सारी संख्याएँ दी गई हैं, इनको आपस में गुणा करना है और फिर गुणा करने बाद जो संख्या आता है उसका हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो अब इसके लिए हम इतनी बड़ी संख्या को गुणा करना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल है, तो हम क्या करेंगे, हम इसमें ट्रिक लेंगे। ट्रिक में क्या करेंगे, जो ये इनकी आखिरी आखिरी संख्या है इन्हीं को हम गुणा करेंगे, क्योंकि हमें आखिरी का अंक, अंक अंक ही ज्ञात करना है, तो इसलिए हम इनको आखिरी का अंक ही गुणा करेंगे। तो चलिए करते हैं। चार और तीन, चार तिहाई बारह, ठीक है, बारह, बारह का भी हम आखिरी का अंक लेंगे, इकाई का अंक लेंगे, फिर इसका गुणा हम इसमें आठ में करेंगे तो क्या होगा, दो अट्ठे सोलह, सोलह। अब सोलह का हम इकाई का अंक लेंगे, छः लेंगे और छः का गुणा इस दो में करेंगे तो क्या आएगा, बारह। अब इस बारह का बारह में दो लेंगे, दो का गुणा इस चार में करेंगे तो क्या आएगा, एट आएगा। अब इस, इस अब इस एट का गुणा इस सिक्स में करेंगे तो क्या आएगा, फोर्टी एट। ये हमारा आखिरी संख्या मिल गया। आखिरी संख्या में हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है, जो आखिरी इकाई का अंक, जो आखिरी का अंक है आठ, यही हमारा आंसर है। I think आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट भी वही करना है, इसमें भी इकाई का अंक ज्ञात करना है, इसमें भी हम आखिरी का अंक ही लेंगे और इनको आपस में हम गुणा करेंगे। तो चलिए करते हैं। फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है। अब इससे आखिरी का अंक क्या लेंगे हम, जीरो। जीरो का गुणा एट में करेंगे क्या आएगा, जीरो। फिर जीरो आ गया, फिर जीरो का गुणा एट सिक्स में करेंगे फिर जीरो आएगा, फिर जीरो गुणा फाइव में करेंगे जीरो आएगा। इसका आंसर हमें यही मिल गया था। अगर आखिरी का अंक अगर हमें जीरो मिल जाता है तो इसका आंसर जीरो ही हो गया, यानी इकाई का अंक जीरो हो, हो गया होगा। I think आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ईजी है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये थोड़ा अलग है, इसको देखिए कैसे करते हैं। इसमें करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें इसमें हमें इकाई का अंक पूछा है, इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो ये अंक है हमारा, ये जो घात है, इसी में हम चार से भाग देंगे। तो क्या करेंगे, एक सौ बाईस में हम चार से भाग देंगे तो इसका जो शेषफल बचेगा, इसका शेषफल दो बचेगा। आप भाग करके देख लीजिएगा, शेषफल इसका दो ही बचेगा। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, देखिए हम करके दिखाते हैं। एक सौ बाईस हो गया, इसमें चार से भाग देंगे, कितनी बार में जाएगा, चार तिहाई बारह बार में जाएगा। और फिर यहाँ जीरो उतारेंगे, फिर सॉरी ये कट गया, फिर यहाँ जीरो उतारेंगे, अब ये दो आएगा। अब यही दो जो है हमारा ये शेषफल बच रहा है, क्योंकि अभी दो है नहीं दो से कटेगा, इसलिए शेषफल हमारा यही दो, यही हमको लेना है। यानी एक सौ एक सौ बाईस में चार से भाग देंगे तो शेषफल क्या बचेगा, दो। इसी शेषफल का हमें काम है। तो चलिए देखते हैं क्या बचेगा, एक सौ बाईस में चार से भाग देने पर शेषफल दो बचेगा, ठीक है। तो जो ये संख्या हमारी ये चार है, इसको हम चार लिखेंगे और जो ये हमारा दो है शेषफल, इसको हम करेंगे स्क्वायर। अब क्या करेंगे, चार गुणे चार, फोर फोर जा क्या होता है, सिक्सटीन। अब हमें इकाई का अंक पूछ रहा है, तो हमारे ये जो आखिरी का अंक है यही हमारा आंसर होगा, यानी इकाई का अंक होगा। हम इसको फोर सिक्सटीन ले आएंगे। अब सिक्सटीन हमारा आंसर नहीं हुआ, इसमें हमारी इकाई का अंक पूछ रहा है, तो आखिरी संख्या जो सिक्स है यही हमारा आंसर हुआ। I think आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें समझ में आ जाएगा।
अब इसमें भी क्या है, इसमें भी वही काम है जिसमें ये आखिर ये जो इसके घात पे लगा है इसी में से हम चार से भाग देंगे, चार से ही भाग देंगे। ये हमारा ये नियम है कि अगर इकाई का अंक ज्ञात करना है तो घात में हमेशा चार से ही भाग देंगे। तो क्या है, वन फोर्टी फोर है, इसमें चार से भाग देंगे तो इसका शेषफल बचेगा चार, इसका शेषफल जीरो बचेगा। अब भाग करके देखिए इसका शेषफल जीरो बचेगा। तो अब इसका शेषफल जीरो बच गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, जो इसका शेषफल इसका शेषफल जीरो आया तो क्या करेंगे, जो ये चार है इसको उतारेंगे। अगर शेषफल जीरो आता है, अगर शेषफल जीरो आता है तो यहाँ पे हम चार लिखते हैं, यही ध्यान देने वाली बात है। अगर शेषफल जीरो आता है तो उसके घात पे चार लिखेंगे, जीरो नहीं लिखेंगे। अब क्या करेंगे, उसको चार बार लिख लेंगे। अब इसमें जो पहले हमने इसका लगाया था गुणा करने का वही करेंगे। फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में आखिरी का अंक छः लेंगे, इससे गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर आएगा। अब इसका, अब ये फोर इसका लेंगे, अब इसका गुणा इसमें करेंगे तो क्या आएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन आ रहा है। तो सिक्सटीन अभी हमारा आखिरी संख्या ज्ञात हो गया। अब इस संख्या में इकाई का अंक पूछ रहा है, सोलह हमारा आंसर नहीं हुआ, इसका आखिरी का अंक क्या होता है सिक्स, यही हमारा इसका आंसर हुआ। I think आपको भी, आपको ये समझ में आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब इसमें देखिए क्या करना है, इसको तो देख के ही आंसर कर लेना है, इसमें हम कोई भाग नहीं देंगे, इसमें हम इसमें कोई भाग नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो ये हमारा ये इसमें जो ये इकाई अंक है, जिसका ये आखिरी का अंक है ये सिक्स है। अगर कोई संख्या का आखिरी अंक सिक्स होता है तो उसका हमें, उसका हमें इकाई का अंक सिक्स ही मिलेगा। जैसे अगर कोई संख्या चौदह है और one, one hundred forty six, इसके घात की कोई भी संख्या हो, कोई भी संख्या हो, इसका हमें इकाई का अंक सिक्स ही मिलेगा। आइए बताते हैं हम आपको। अगर भी कोई संख्या आखिरी में जीरो है, एक है, पाँच है, छः है, ये चारों संख्या अगर आखिरी में हमें कहीं भी दिखती है तो इसका इकाई का अंक ये स्वयं खुद ही होता है। अगर जीरो है तो जीरो होगा इकाई का अंक, एक है तो एक होगा इकाई का अंक, फाइव है तो फाइव होगा, सिक्स होगा तो सिक्स होगा। तो यहाँ पे हमें क्या मिला, सिक्स मिल, सिक्स है इकाई का अंक, इसलिए सॉरी इसलिए आखिरी वाला अंक सिक्स है, इसलिए हमारा इकाई का अंक भी सिक्स ही होगा। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये भी सेम ऊपर वाले ही की तरह है। तो मैंने क्या बताया था आपको, इसका इकाई इकाई अंक जीरो है तो इसका हम इकाई का अंक जीरो लिखेंगे। इन सब क्वेश्चन में जो मैंने सारे क्वेश्चन अभी लिए सब में इकाई का अंक ही याद करना है। तो इसमें मैं जीरो मिल गया, अभी हम प्लस उतारेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें इन सबका इकाई का अंक ही ज्ञात करना है। तो पहले हम इसका इकाई का अंक लिखेंगे, इसका लिखेंगे, फिर इसका लिखेंगे, फिर इसका लिखेंगे, इनको आपस में जोड़ेंगे, तो यही हमें इसमें करना है। तो इसका हम इकाई का अंक लिखेंगे, फिर इसको हम प्लस लिखेंगे। इसमें सिक्स है, सिक्स का इकाई का अंक क्या होगा, सिक्स क्या आएगा, सिक्स आएगा। फिर ये प्लस लिखेंगे, इस पूरी संख्या में इकाई का अंक क्या आएगा, वन आएगा, क्योंकि ये लास्ट वाला अंक एक है। फिर हम प्लस लिखेंगे। अब इस संख्या में इकाई का अंक क्या आएगा, फाइव आएगा, क्योंकि ये आखिरी संख्या फाइव है, इसलिए फाइव, ये फाइव आ गया। अब हम इन सबको आपस में जोड़ देंगे तो क्या आएगा, जीरो छः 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 एक सात सात पाँच बारह। अब हमें ये बारह मिला, आखिरी आखिरी संख्या में बारह मिला, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं हुआ क्योंकि हमें इकाई का अंक पूछा, इसलिए हमारा बारह में भी आखिरी का अंक जो है इकाई का अंक है दो, यही हमारा आंसर हुआ।
देखिए कितना कठिन क्वेश्चन था, ठीक है, ये कितना टफ क्वेश्चन था, इसका आंसर मैं कितना जल्दी सॉल्व होएगा आप देख के कर लेंगे, ठीक है, ज़्यादा पेन चलाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और नेक्स्ट है, ये भी हमें इसमें इकाई का अंक ही ज्ञात करना है। तो इसमें क्या है, ये देखिए ये प्लस में है, ठीक है, और ये संख्या है ये माइनस में है, बराबर है, ये प्लस में है, ये माइनस में है। अगर किसी भी संख्या आगे अगर कोई साइन नहीं दिया है तो उसके आगे हमेशा प्लस ही माना जाता है, तो इसलिए ये संख्या प्लस में हुई, ये माइनस में हुई, तो क्या होगा, ये आपस में कट जाएगा। ये आपस में कट जाएगा तो क्या बचा, केवल हमें ये संख्या हमें मिल रही है, ये संख्या मिली है। अभी मैंने क्या बताया, जो आखिरी का अंक अगर इसमें एक है तो इसका इकाई का अंक भी एक ही होगा, इसलिए इसका आंसर ये वन हुआ। जो क्वेश्चन एग्जाम में जितना ही हमें देखने में कठिन लगता है उसका आंसर उतना ही छोटा और उतना ही ईजी होता है, बस देख के हम कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को बस आप देख के ही करें कि ये ये कट जाएगा और इसमें क्या है, एक है, इसका आंसर वन होगा। इसमें आपको पेन चलाने की भी जरूरत नहीं, बस आपको देखने की ज़रूरत है। ये आपको समझ में आ गया, ये भी आपको समझ में आ गया। इसमें क्या करना था, इसका इकाई का अंक देख लेना था, सॉरी इसमें हमें इकाई का अंक देख लेना था जीरो, इसमें इकाई का अंक देख लेना था सिक्स, इसमें इकाई का अंक देख लेना था वन, इसमें इकाई का अंक देख लेना था फाइव। इन सभी को आपस में जोड़ लेना था। क्या इसको जोड़ने पे बारह आ रहा था, अभी हमें इकाई का अंक प्राप्त नहीं हुआ है। इसमें जो संख्या भी प्राप्त हुई है उसमें से जो आखिरी का अंक है वही इकाई का अंक होगा। ये हमारा आंसर रहा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, इसमें ये संख्या दी गई, इसके घात इतना था, इसमें इकाई का अंक ज्ञात करना था। ये भी हमें काफ़ी बड़ी संख्या लग रही थी, देखने में कठिन लग रहा था, लेकिन इसका भी आंसर उतना ही छोटा, उतना ही ईजी है। इसमें भी हमें ये आखिरी का अंक देखना था, अगर ये सिक्स है तो हमें इकाई का अंक सिक्स देख के ही प्राप्त हो गया था। फिर से लीजिए, अगर किसी संख्या के अंत में एक, पाँच, छः या जीरो मिले तो उसका इकाई का अंक वही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, ये थोड़ा समझने वाली बात है। इसमें क्या है कि इसमें इकाई का अंक देखिए फोर है, तो इसमें जाहिर सी बात है इसको हमें इस घात में से चार से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमें ये ध्यान देना, जो भी हमें इसमें घात है इसमें हमें हमेशा फोर से ही डिवाइड करना है, और इसका जो शेषफल बचेगा, ठीक है, इसका जो शेषफल बचेगा, जैसे ये है, ये वन फोर्टी फोर है, इसमें वन फोर्टी फोर में हम फोर से भाग देंगे तो शेषफल हमारा जीरो बचेगा। आप देख के कर लीजिए, क्योंकि ये कट जा रहा है, सेवन बार सेवन जीरो वन बार ये जाएगा, पूरी की तरह पूरी बार कट जाएगा, सॉरी सेवन जीरो वन बार नहीं जाएगा, गलती हो गई। क्या है, वन फोर फोर है, और इसको फोर से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, थर्टी सेवन बार में जाएगा, पूरी पूरी तरह कट जाएगा। जो नीचे शेषफल बचता है वो शेषफल कुछ नहीं बच रहा है, वो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। जो नीचे बचता है वही हमारा शेषफल होता है, उसी को हमें लेना है। तो इसमें हमारा क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, ठीक है। तो क्या करना है, अगर जीरो आता है, शेषफल जीरो आता है, तो जो ये संख्या है इसको लिखेंगे, ठीक है। जीरो आने पे क्या करते हैं, घाते फोर लगा देते हैं। अब ये चार को चार बार लिखेंगे, चार को चार बार लिखेंगे। अब जैसे मैंने पहले बताया था उसके लिए वही करना है, इन सबको आपस में गुणा करना है। फोर फोर जा सिक्सटीन, अब इस सिक्स में सिक्स लेंगे, फिर का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। अब इस फोर का गुणा इसमें करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटीन आएगा, मैंने यहाँ लिख रही हूँ। तो इसमें जो ये अंक मिल गया हमें, अब इसके बाद जो ये आखिरी का अंक है सिक्स, यही हमारा आंसर हुआ। तो ऐसे ये भी है, ठीक है।
इसमें क्या था, इसमें क्या था, जो ये वन ट्वेंटी टू था, इसमें फोर से भाग करेंगे तो इसका शेषफल जो है नीचे वो दो आ रहा है। अब अब जो फिर इसके बाद क्या करेंगे, जो ये चार लिखना है, केवल एक ही अंक लेना है, उसको जो शेषफल है इसको हम ऊपर लगा देंगे क्योंकि इसका शेषफल है ऊपर का। अब इसको फोर इंटू फोर करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्सटीन आएगा, फोर फोर या सिक्सटीन। अब क्या करेंगे, जिसका ये आखिरी का, जो ये हमारा आखिरी का अंक है, यही हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट है, इसमें मैंने आपको बताया, इसमें इसको गुणा करेंगे तो क्या आएगा, बीस आएगा, ठीक है। इसमें जीरो लेंगे, अगर एक बार जीरो अगर हमें पहले ही मिल गया तो हमें आगे गुणा करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि जीरो का जिसमें जितनी बार गुणा करेंगे जीरो ही आएगा, इसलिए हमारा आंसर यही मिल गया। इसका का इसका इकाई का अंक जीरो होगा। इसमें भी आपने देखा, इसको इसमें गुणा करेंगे क्या होगा, ट्वेल्व हो गया। अब जो इसका ये आखिरी का अंक मिल रहा है इसी को लेंगे, पूरा नहीं लेंगे। अब इसका गुणा इसमें करेंगे कि हमें इकाई का अंक ही याद करना है। अब इसमें सिक्सटीन आएगा, अब सिक्स का गुणा इसमें करेंगे तो क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा, फिर भी हम इसके आखिरी का अंक ही लेना है। अब इसका गुणा इस फोर में करेंगे एट आएगा। अब इसके एट का गुणा सिक्स में करेंगे क्या आएगा, सिक्स एट जा फोर्टी एट। अब इसमें जो एट है यही हमारा इकाई का अंक हुआ। मैंने आपको रिवीजन भी करा दिया, आई थिंक आपको सब समझ में आ गया होगा।